हेलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है अमारे चैनल सिखो जरा आटके में आज मैं इंडिया के बारे में कुछ ऐसी बाते बताने जा रहा हूँ जो आपने फिले सायदी कहीं सुनी होगी तो चलिए सुरू करते हैं इंडिया में करीब 40% से भी ज्यादा लोग वेजिटेरियन खाते है जो दुनिया में सबसे ज्यादा वेजिटेरियन खाने वड़ा देश है और इसी वज़े से मेक डोनल्ड और केप सी ने इंडिया में वेजिटेरियन मेनू को लोंच किया हम इंडियन लोगों को कबड़ी बहुत पसंद है इसका जिता जाकता उधारण है कि अब तक के सारे कबड़ी वल्लकप सिर्फ भारत नहीं जीते है और महिला कबड़ी में भी सारे वल्लकप भारत नहीं जीते है दुनिया की सबसे ज़्यदा बारिस वला इलाका भारत की मेकालई का मोसिन गाव है यहाँ पर एक साल में करीब 667 इच तक बारिस होती है दोस्तो 2011 का कुम मिला अलाहबाद दुनिया की सबसे ज़्यदा फीड का गवाह बना इस मिले में करीब 7.5 क्रोड से भी ज्यादा स्रदलू एक जगह एकट्था हुए जो कई देशों की पूरी जंग संक्या से भी ज्यादा है और यह फीड को स्पेस से भी देखा गया है दुनिया की कुल विस्की में से 40% विस्की यानी 40% विस्की इंडिया के लोग पी जाते है पारत के लखनों में स्थीज स्कूल दुनिया में सबसे बड़ा स्कूल है जिसमें करीब 40,000 से भी ज्यादा स्टूटन्ट है जिसका रेकोड गिनिस बुक अफ वर्ल्ड रेकोड मेटी है भारत दुनिये की सबसे बड़ी आबादी वाला देश है लेकिन यहाँ पे केवल 3% लोगी टेक्स परते है यह एक चोकाने वाली बात है कि एक वोटर के लिए उपुलिंग स्टेशन और इलेक्शन में लगाया जाता है और वो वोटर है महन भारत दास जो गिर के जंगलों में रहते हैं इसके लिए गिर के जंगलों के बीच में और बार उपुलिंग स्टेशन लगाया जाता है के 24 गंटे मुंबई में एक तीन सांस लेना यानि 100 सिगरेट पिने के बराबर है 1957 में पारत के पॉलिटिशियन वी के कृष्णा मेनन ने यूएन सीक्यूरिटी काउंसिल में आठ गंटे लंबा बासन दिया था जो पूरी दुनिया में अब तक का सबसे लंबा बासने और वो बासन उनके बेवर सोने के साथ खतम हुआ था